वेलकम तो मेरे घर की बगिया और एक चीज में कहना चाहूंगी जैसे अभी हर घर जंडा वाला जो था आभियान यह ठीक है हमने भी फैराया था लेकिन अब इसको होता है कि इसकी भी रेस्पेक्ट होती है इसका भी कुछ द्यूटी होती है नहीं कि आपने लगा लिया तो अब बस यह फैला हुआ है कि वैसे तो होता है कि हर मॉनिंग आप जब इसको चढ़ाये और हर इवनिंग इसको जंडे को निकाल के रिस्पेक्टफुली इसको रखिए अब देखिए लगा तो दिया लोगों ने और अभी भी देखिए इस फैला हुआ है यह देखिए तो लगाया हमने भी था बट हमने इसको निकाल दिया था इवनिंग में और इसकी जगे जहां पर है यह वहां पर बना रहे सुरक्षित जैहिंद तो इसी के साथ मैं वीडियो स्टार्ट करती हूँ आज हम लेमन ग्रास के बारे में जानते हैं लेमन ग्रास वहती हल्दी हर्ब और यह ग्रीन टी है बेसिकली तो इसकी चाय सभी को पता है चाय काड़े में इसको लगाते कैसे हैं इसकी क्या टेक केर है और इसका कैसे हम मतलब इसको स्टोर कर सकते हार्वेस्ट करके यूज करने के लिए तो यह देखे मेरा यह बारा इंची के गंबले में लगा हुआ ह और मैंने यह लगवाया था नर्सरी से लाई थी में इसका छोटा सा प्लांट को लगाया था और अब यह कम से कम भी एक साल का प्लांट है बिसीकली यह तो इसमें से मैं एक यह एक बार हार्वेस्ट ले चुकी हूँ अची खासी और अभी यह देख रहे हैं फिर से बहुत में सारा तैयार है इसको मैं कट करके चाहे में जो थोड़ा बहत और सूख ला यह इस तरह से भी देखिए आप यह देखिए इस तरफ से तो यह सर्फ से भी यार मेरा और अगर में ग्रीन पोशन भी चाहती हूं तो इसको भी चाहे में काट करके सुखा लेंगे च्छा ऑर मिट्टी के लिए तू ये प्री इस लिए पर लूज़ बसरी तू नहीं गर्री फिर बिलती हो जाहीं है, तो तू भुरुडरी पर नहीं हो को पधिम birthday चाहिए, और आपको तो 2 जल interrupting पर दिएD भुञए नहीं है आया पतार को आंप चाहिए IT D और पौधा हमारा किड़े से बचा रहा है तो वह है एक चीज और खाद हम कोई भी खाद जो भी हम गोबर की या फिर वर्मी कंपोज जो बाकी अपने गार्डन में डालते हैं पौधों में इसमें वैसे भी हम बहुत जादा नहीं डालते हैं हा लेकिन महीने में एक बार जैस अच्छा बना रहता है तो इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं अपने गार्डन में और ये देखने में भी ब्यूटिफुल लग रहा है और इस तरह से आप अपने घर में ग्रीन टी लगा करके उसको एंजॉय कर सकते हैं हां बाकी जैसे हां इसमें कीड़े वगरा भी नह अपने जाएढने जासे देखना रहा है अंच्छी में इसमें एक मुटिक आड़ते गोब की ओर्मि कमपोस्स जो भी हम बाकी गार्डन के पौदों में देते हैं और फिर पानी इसमें चाहिए रहता है इसमें डेली डेली रहता है वार के ताइम पर और विंटर में वहां जाए लिए कि बढ़ने कहते हैं, तो यहां कि उस समय पर एक दिन छोड़ से अगई लें लेकिन हाँ, वाटरिंग इसको देली चाहिए होती है, वाटरिंग का ध्यान रखना होता है। तो इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं और मिटी में बस यही गंबले में ध्यान रखना चाहिए कि इसके पानी जैसे ना नीचे गंबले में छहेज जरूर हो ना चाहिए ठीक से कि वह पानी स्टोर ना ओनी तो उससे क्या होगा कि जड़े जो है गल के जड़ जाएंगी और जड़े जो है गल जाएंगी तो पौधा खराब होने का डर रहता है बाकि इसमें जैसी मिली बक्स वगएरा और यह सब इस तरह के कीड़ों का कोई खत्रा इतना नहीं होता है क्योंकि इसका टेस्ट भी आप देखेंगे ना खा करके तो यह बड़ा टेस्टी सा लगता है इसका नाम भी लेमिन ग्रास है और इसकी टी आप बना करके पी सकते हैं मैं आपको दिखाती हूं इसका मैंने हार्वेस्ट करके रखा हुआ है तो आपने इतना है इतना लिया और आपने बॉलिंग वाटर में डाल करके उसको एक-दो मिनट खौला लिया और इसमें इंजर 1-1 इंच का यूज कर सकते हैं दो तीन पॉल आप कालिम इस ढाल दीजिए आप चाहें तो इसमें तुलसी पत्ता ती चार पते एड़ कर सकते हैं इस तरह से आप यह देखे आप इसको एड़्ट-टैनर में करके रख सकते हैं तो इसके भी बहुत सारे बेनिफेट् तो आप कट कर लिजाएं, हाथ से तोड़ने की कोशिश ना करें, क्योंकि एजिस के थोड़े पत्ते ड्राय और रॉफ होते हैं, शार्प होते हैं, तो चाकू की सहायता से, नाइफ से आप एजिली कट करके, और फिर आप इसे ड्रावी, शेमी, सेमी शेड एरिया में, नेट या कुछ ऐसा चीज छनी जैसा लगा करके, आप रख दीजिए और फैला करके, फैन की हवा में भी इजिली सूख जाता है, तो आप इसको सुखा करके, इस तरह से कंटेनर में, अटाइट कंटेनर में, आप इसको स्टोर कर सकते हैं, और इसके बेनिफेट्स तो आप ग इस तरह से इसके लीट्स ट्राइ लीव मिलते हैं, और फ्रेश भी लेने जाएंगे, तो फ्रेश टैम हमेशा अवैलिबल भी नहीं होती है, और फिर महंगी भी मिलती है काफी, तो इस तरह से आप इसको बनाईए और एंजॉय किजिए इस टी को, और बनाने की रेसिपी भ तो सर्दियों में आप थोड़ा सा एक स्टिक दाल चीनी की भी आड़ कर सकते हैं, उस तरह से आप इसको डिफरेंट डिफरेंट बना करके आप इस ग्रीन टी को एंजॉय कर सकते हैं, और ब्लोटिंग है, डिटॉक्स करने के लिए है, और कफ कोल्ड है, उसमें भी बड़ तो बहुत ही टेस्थी टी बन जाती है, तो कफ कोल्ड और हैड़िक और ब्लोटिंग डिटॉक्स करने के लिए तो मुल्टिपल बेनिफिट्स हैं इसके, तो होप यू लाइक भी इन्फरमेशन और आप इसको लगाएंगे अपने इसको लगाएंगे अपने इसको लगाए आप इस इन्फरमेशन को शेर कीजे, वीडियो को लाइक कीजे और यूट्यूब चैनल पर नए है तो इसको सब्सक्राइब कीजे और बस ऐसे ही मिलते हैं किसी और नई इन्फरमेशन के साथ नए प्लान के साथ और तिल देन टेक बुट केर अफ यूरसेल्फ, यूर लव बाइ